स्टार प्लस का पॉपुलर लव ड्रामा सीरियल इस प्यार को क्या नाम दूं सीजन थ्री में आपको काफ़ी सारा ड्रामा देखने को मिल रहा है, जहां शाशा घर में आ गई है और अद्वय को चांदनी से अलग करने के प्लान बनाती हुई दिख रही है। जैसा कि आपको हमने पिछले एपिसोड में बताया था कि शाशा चांदनी को अद्वय से दूर करती हुई नजर आती है, तो वहीं चांदनी भी अद्वय को अपना दिखाने में पीछे नहीं रहती है, जहां चांदनी को सभी घर वालों का साथ जो मिल रहा होता है। तो वहीं आपको आने वाले ट्रैक में देखने को मिलने वाला है कि शाशा अपने पापा के साथ चांदनी और अद्वय को अलग करने के कई प्लान बनाती हुई दिखेगी, जहां अद्वय चांदनी को बार-बार बचाता हुआ नजर आएगा। तो जैसा कि आपको पता ही है कि ये शो 6 अक्टूबर को बंद होने जा रहा है, जहां शो के मेकर ने इस खबर का ऐलान कर दिया है। तो वहीं शो के लास्ट एपिसोड में चांदनी और अद्वय एक साथ देखने को मिलेंगे और शाशा का खेल खत्म हो जाएगा। तो वहीं चांदनी शाशा को दिखा देगी कि अद्वय सिर्फ उसका ही है और ये ट्रैक काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो वहीं आपको ये भी देखने को मिलेगा कि चांदनी अद्वय को वो सारी सच्चाई बता देगी कि अद्वय के माँ और पापा की हत्या के पीछे इंद्रानी का हाथ होता है, क्योंकि वो जायदाद के कारण ऐसा करवाती है। तो वहीं चांदनी अद्वय से कहती है कि ये सारी बातें चांदनी के बाबा ने उसको बताई थी और यही सच है। तो वह इन सब बातों को जानकर अद्वय चांदनी को माफ़ कर देता है और चांदनी को अपना लेता है। तो वहीं दर्शकों के लिए ये एपिसोड यादगार रहने वाला है। Hindi Dawk से अंजलि शर्मा की रिपोर्ट। सीरियल से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें Hindi Dawk.